प्यारे विद्यार्थियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल EXAM SIR पर। आज हम बात करेंगे मुगल सल्तनत के पांचवें बादशाह शाहजहां के बारे में। 1628 से 1658 ईस्वी का वो काल जिसे स्थापत्य कला का स्वर्ण काल कहा जाता है। आखिर शाहजहां ने इस काल के दौरान ऐसा क्या किया, तो आज उसी के बारे में हम बात करेंगे, समय खराब न करते हुए आपके अपने चैनल EXAM SIR पर। तो हम स्टार्ट करते हैं शाहजहां। प्यारे विद्यार्थियों, शाहजहां का जन्म 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे ईस्वी को रानी जगत गोसाई के गर्भ से हुआ। 1612 ईस्वी में शाहजहां का विवाह, यानी कि तकरीबन उस समय शाहजहां की आयु 20 वर्ष रही होगी, अर्जुमंद बानो बेगम, जिसको हम सभी मुमताज के नाम से जानते हैं, के साथ हुआ। 1631 ईस्वी में मुमताज की मृत्यु पर उसकी याद में उस प्रसिद्ध इमारत का निर्माण शाहजहां ने करवाया, जिसे आज संसार के सात अजूबों के बीच हम पाते हैं, ताजमहल। हुआ क्या था कि जो नूरजहां थी, जहांगीर की पत्नी, जिसे मेहरुनिसा भी आप लोगों ने पढ़ा था पिछले लेक्चर में, उसके पक्षपातपूर्ण रवैये को देखकर वो नहीं चाहती थी कि शाहजहां जो है वो मुगल सल्तनत के बादशाह बने। तो 1627 ईस्वी में अपने ससुर आसफ खां को शाहजहां ने निर्देश दिया कि आप उन सभी लोगों की हत्या करवा दो जो राजगद्दी के दावेदार हैं। अतः आसफ खां ने शहरियार को, दाबर बख्श को, गुरुसस्प को, होशंकर को आदि को कत्ल करवा दिया था। इसके बाद शाहजहां 24 फरवरी 1628 ईस्वी को मुगल सल्तनत की राजगद्दी के ऊपर बैठा। उसने अपने विश्वास पात्र आसफ खां यानी कि जो ससुर था को वजीर का पद दिया और महावत खां को खान खाना की उपाधि से अलंकृत किया। बात जहां तक नूरजहां की थी तो नूरजहां को उसने 2 लाख रुपए वार्षिक पेंशन देकर लाहौर भेज दिया। तो शाहजहां, ये तो था शाहजहां का टाइम। तो शाहजहां के समय में आपको बताना चाहूंगा कुछ विद्रोह हुए जिसको शाहजहां ने दबा दिया। मुगल सल्तनत की बात करें तो अकबर के टाइम से ही बहुत बड़ा साम्राज्य था, लेकिन जहां कहीं भी इन्होंने राजाओं को कठपुतली राजा बनाया हुआ था, उनसे वो उस दौरान टैक्स या जो आप कह सकते हैं जागीर वो लिया करते थे। तो बुंदेलखंड के राजा जो वीर सिंह बुंदेला थे, काफी टैक्स उन्होंने जमा किया हुआ था। तो टैक्स देने से उन्होंने 1628 ईस्वी में आनाकानी की। उन्होंने शाहजहां ने कहा कि आपकी धन की जांच करवा लेते हैं, तो उसमें भी आनाकानी की। तो इस पर शाहजहां ने, अ, बुंदेलखंड पर आक्रमण कर दिया और 1628 ईस्वी में वीर सिंह बुंदेला ने आत्मसमर्पण कर दिया। 1631 ईस्वी में खान जहां के विद्रोह को दबाया। अब बात करते हैं जो मेन चीज आज के टॉपिक की है, शाहजहां के निर्माण, जहां से क्वेश्चन आता है उसके लिए हमारी ट्रिक है आज की। पहले भी हम आपको अगर मुगल सल्तनत ट्रिक हमने अपलोड की थी, उसमें आप देख सकते हैं सारा ट्रिक्स के माध्यम से मुगल काल आपको मिलेगा। तो आज की ट्रिक है शाहजहां के निर्माण, मत जा रेशमा दीवानी। मैं से मोती मस्जिद।
तय से ताजमहल, जा से जामा मस्जिद, रेशमा से रेशमा बाग और दीवानी से दीवाने खास। ये वो दीवाने खास था जिस पर मयूर सिंहासन लगा था और उस मयूर सिंहासन में जड़ा हुआ था विश्व का सबसे बेशकीमती हीरा कोहिनूर हीरा। वही कोहिनूर हीरा जिसे मुगल सल्तनत काफी सालों तक संभाल के रखा और आखिर में मोहम्मद शाह रंगीला से छीन करके नादिर शाह ले गया था, ईरान से उससे छीन करके अहमद शाह अब्दाली ले गया था। तो ये कहानी कोहिनूर हीरे की थी। आज वो ब्रिटेन की महारानी के तख्ते ताउस में है। अब बात करते हैं उत्तराधिकार की लड़ाई। शाहजहां जिस प्रकार आपको पता है राजगद्दी पे बैठा, वैसी ही परिस्थितियां आगे भी शुरू हो गई थी। आपको बताता हूं कि शाहजहां के बीमार होते ही चारों जो पुत्र थे उसके, वो लड़ाई लड़ने लगे सिंहासन की दौड़ की। मुमताज की चौदह संतान थी, चौदह में से सात जीवित थी। सात में से चार लड़के थे, दारा, शुजा, औरंगजेब और मुराद, और तीन लड़कियां थी, जहां आरा, रोशन आरा और गोहन आरा। जो जहां आरा थी वो चाहती थी कि दारा राजगद्दी पर बैठे, रोशन आरा औरंगजेब को राजगद्दी पर देखना चाहती थी और गोहन आरा थी उसने मुराद का समर्थन किया था। जहां तक शाहजहां की बात है, शाहजहां चाहता था कि उसका जो सबसे योग्य बेटा है दारा, सुशिक्षित था, विद्वान था, योग्य था, तो वो राजगद्दी पर बैठे। और इसी वजह से औरंगजेब ये नहीं चाहता था। दोनों के बीच, दारा और औरंगजेब के बीच चार युद्ध हुए। उन चारों युद्धों के अंदर औरंगजेब की विजय हुई और अंतिम युद्ध जो देवरिया की घाटी में हुआ था, औरंगजेब ने 30 अगस्त सोलह सौ उनसठ को दारा को हरा दिया और उसका कत्ल कर दिया। अब बात करते हैं शाहजहां के अंतिम दिनों की। सितंबर सोलह सौ अट्ठावन में औरंगजेब ने अपने पिता शाहजहां को आगरे के किले में कैद कर लिया। यही आगरे का किला जो अकबर ने बनवाया था। और वहीं पर 31 अक्टूबर सोलह सौ छियासठ को शाहजहां की मृत्यु हो गई। तो ये इस प्रकार से शाहजहां की जो अंतिम यात्रा थी वो आगरे के किले में ही रही। और कहा जाता है कि लास्ट में शाहजहां की अर्थी देने के लिए कुछ नौकर चाकर और सामान्य लोग ही शामिल हुए थे। तो प्यारे विद्यार्थियों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे शेयर कीजिए। कल हम नए टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित होंगे। धीरे धीरे हम पूरा मुगल काल करेंगे। जल्द ही नया लेक्चर आपका औरंगजेब के ऊपर भी आएगा। प्लीज इसको अधिक से अधिक शेयर करें। आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद।